Hello guys, welcome back to our YouTube channel Pharma Adda. तो गाइस आज हम लोग Soframycin one percent skin care यानी कि Soframycin वन परसेंट ointment के बारे में कंप्लीट नॉलेज लेंगे और जानेंगे इसके use, work of action, howtoapply, इसके sideeffects और साथ ही साथ इसके प्रिकॉशन क्या-क्या हैं। तो गाइस Soframycin सनोफी यानी एनकब एथिकल्स प्राइवेट लिमिटेड द्वारा मैन्युफैक्चर की जाती है, जिसके अंदर फ्रेमाइसेटिन वन परसेंट का कॉम्पोजिशन होता है, जो कि अलग-अलग पैकिंग के साथ अलग-अलग प्राइस में देखने मिलती है। और ये एक बहुत ही कॉमन cream है जो कि आपको हर एक फार्मेसी और या मेडिकल स्टोर पे अवेलेबल मिल जाएगी। तो गाइस ये cream हमारे स्किन पर होने वाले बैक्टीरिया से संक्रमण के इलाज में उपयोगी है। ये दवा बैक्टीरिया को बढ़ने से रोकता है और लक्षण को ख़त्म करने में मदद करता है और स्किन पर बने हुए अंडरलाइंस इन्फेक्शन को भी ठीक करता है। तो गाइज़ ये था इसका वर्क ऑफ एक्शन। चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और जान लेते हैं इसका यूज़ हम लोग किस कंडीशन में कर सकते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि Soframycin वन परसेंट ointment का इस्तेमाल स्किन पर बैक्टीरिया से होने वाले संक्रमण के इलाज में किया जाता है, जैसे कि बॉयल्स, इम्पेटिगो और इन्फेक्टेड हेयर फॉलिकल्स। तो गाइज़ howtoapply, तो हम लोग इसको अपने स्किन पर अप्लाई कैसे कर सकते हैं। तो गाइज़ इन्फेक्शन वाली जगह को अच्छे से साफ़ कर लें और साथ ही साथ अपने हाथ को अच्छे से वॉश कर लें और फिर इस cream को उस जगह पे साफ़ करने के बाद अच्छे से सुखा लें और फिर अप्लाई करें। तो गाइज़ इन्फेक्टेड स्किन पर अप्लाई करने बाद दूसरे अदर्स cream को यूज़ या अप्लाई उस जगह पे ना करें। तो गाइज़ इसके साथ आपको कुछ sideeffects भी देखने मिलते हैं, जैसे कि लोकल रिएक्शन, हाइपर सेंसिटिविटी आपकी स्किन में हो सकती है। तो गाइज़ इसके अगर हम प्रिकॉशन की बात करें तो इस cream को एक्सटर्नली यूज़ में लें, इसका इस्तेमाल इंटरनली ना करें। इस cream को अपनी आँख, नाक और मुंह के संपर्क में लाने से बचें। तो गाइज़ जो लेडीज़ फीमेल प्रेगनेंसी या लैक्टेशन पीरियड में है वो इसका यूज़ करने से पहले अपने डॉक्टर से राय ज़रूर ले लें। तो गाइज़ ये था कुछ information Soframycin one percent skin care यानी Soframycin ointment के बारे में हमारे इस चैनल की तरफ से। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।